महादेव का एक ऐसा रहस्यमयी मंदिर जहां आज तक कोई भी सबसे पहले पूजा नहीं कर सका। कोई अनजान शक्ति इस मंदिर में आकर रात को ही कर जाती है शिवलिंग की पूजा। और ये शिवलिंग भी कोई सामान्य शिवलिंग नहीं, बल्कि वो शिवलिंग है जिसकी पूजा करने के लिए ही स्वर्ग से लाया गया था पारिजात वृक्ष, जिसे कल्प वृक्ष भी कहते हैं। पांच अगस्त दो हज़ार बीस ये तारीख इतिहास में दर्ज हो गई जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के लिए भूमि पूजन किया। इस भूमि पूजन में खास बात यह हुई कि प्रधानमंत्री ने मंदिर के प्रांगण में पारिजात का पौधा लगाया। तो आज के इस वीडियो में हम ना सिर्फ पारिजात के पेड़ की खासियत जानेंगे, बल्कि मैं आपको लेकर चल रहा हूं उस सबसे प्राचीन पारिजात वृक्ष के दर्शन करवाने के लिए जिसका भारत में पौराणिक महत्व सर्वाधिक है। इस वक्त हम हैं उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले में और इस ग्रामीण सड़क से हम बढ़ रहे हैं एक पौराणिक गांव किंतूर की तरफ, जहां विराजमान है कुंतेश्वर महादेव। किंतूर गांव का ये कुंतेश्वर महादेव मंदिर अपनी अलग पहचान के लिए जाना जाता है। हेलो दोस्तों, उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले में एक गांव है किंतूर। इसी किंतूर गांव में ये कुंतेश्वर महादेव का ये यहाँ पर एक मंदिर बना है।
माना जाता है कि यहाँ के शिवलिंग की कोई अदृश्य शक्ति रात बारह बजे के आसपास सबसे पहले पूजा अर्चना कर जाती है। इस कारण आज तक किसी की भी यहाँ के शिवलिंग की सबसे पहले पूजा अर्चना करने की ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। ये रहस्य इस मंदिर को खास बना देता है। पर प्रश्न है कि कौन है वो अनजान शक्ति जो रात के अंधकार में शिवलिंग की पूजा कर जाती है।
माना जाता है कि किंतूर गांव का नाम पांडवों की माता कुंती के नाम पर है। जब धृतराष्ट्र ने पांडु पुत्रों को अज्ञातवास दिया तो पांडवों ने अपनी माता कुंती के साथ यहाँ के वनों में निवास किया था। इसी दौरान पांडवों ने माता कुंती के लिए यहाँ कुंतेश्वर महादेव की स्थापना की थी। माता कुंती प्रतिदिन सुबह शाम यहाँ पारिजात के दिव्य पुष्पों से अपने आराध्य भगवान शिव की आराधना करती थी। कहते हैं कि माता कुंती यहाँ महादेव की आराधना में ऐसी रमी कि महाभारत के युद्ध के बाद अपनी आयु पूरी कर जब उन्होंने देह का त्याग किया तो उनकी आत्मा के जिस अंश में कुंतेश्वर महादेव बसे थे वो अंश स्वतः ही इस मंदिर में आ गया। मान्यता है कि इस मंदिर में आज भी माता कुंती सूक्ष्म रूप में रहती हैं और रोज रात को अपने आराध्य भगवान शिव की पूजा करती है। कैसे हुई यहाँ कुंतेश्वर महादेव की स्थापना? महाभारत काल में माता कुंती अपने पांडव पुत्रों के साथ अज्ञातवास के समय यहाँ आई तो उन्होंने भीम से यहाँ पर शिवलिंग स्थापित करने को कहा था। तब भीम पर्वतमालाओं से शिवलिंग लाए और यहाँ स्थापित कर दिया। तब कुंती की इच्छा हुई कि पारिजात के पुष्पों से शिवलिंग की पूजा करें, लेकिन पारिजात का वृक्ष तो स्वर्गलोक में देवराज इंद्र की वाटिका में शोभायमान था, तो फिर वहां से ये वृक्ष धरती पर कैसे आया? आगे की कहानी जानने के लिए
चलते हैं पारिजात वृक्ष के दर्शन करने।
पारिजात का ये वृक्ष किंतूर से लगभग ढाई किलोमीटर दूर बरौलिया गांव में स्थित है। ग्रामीण क्षेत्र के मनोरम प्राकृतिक वातावरण से गुजरते हुए हम करीब पांच मिनट में पारिजात वृक्ष के धाम पहुंच गए।
ये यहाँ का मेन गेट है जिसके ऊपर पांडवों की प्रतिमा लगी है छोटी छोटी। ये आप सामने दर्शन कर सकते हैं पारिजात वृक्ष के।
इस वृक्ष के दर्शन करते ही ज्ञात हो जाता है कि इसकी छवि सचमुच अलौकिक है। इसके चमकदार तने और शाखाओं से दिव्य आभा निकलने का एहसास होता है।
फूल कब आता है इस पे?
फूल भैया उधर जून जुलाई में ही।
जून जुलाई में आता है।
हाँ, छः महीना हरा भरा रहता है, छः महीना सूखा रहता है।
हम्म अच्छा, तभी तो सूखे गए वो सारे।
हाँ, अब सूखा है फिर।
ये यहाँ पर एक बोर्ड लगा है जिस पर लिखा है कि स्वर्ग से उतरा एक वृक्ष पारिजात। इस पर लिखा है कि सर्व कामनाओं को पूर्ण करने वाले पारिजात वृक्ष, जिसको कल्पतरु, कल्पदानिया, कल्प वृक्ष भी कहते हैं, इसके बारे में पौराणिक धारणा ये है कि समुद्र मंथन से प्रकट चौदह रत्नों में एक ये है। देवगण इसे स्वर्ग ले गए। पांडव अज्ञातवास के समय अपने तपोबल से स्वर्ग से पृथ्वी पर इस वृक्ष को लेकर आए तथा अर्जुन ने अपने बाण से पाताल तक छिद्र करके इसे रोपित कर दिया। इसी कारण यह वृक्ष प्राचीन समय से ही पूजनीय रहा है।
पारिजात वृक्ष के पास एक मंदिर बना है, तो पुजारी जी किन का मंदिर है, कौन विराजमान है?
सीताराम।
सीताराम जी। तो ऐसा क्या है पारिजात के वृक्ष और इसके फूलों में जो इसे बनाता है इतना खास? मान्यता के अनुसार ये दिव्य वृक्ष स्वर्गलोक से यहाँ लाया गया है। धरती पर इस वृक्ष की आयु लगभग पाँच से सात हजार साल पुरानी है। इसकी ऊंचाई से भी ज्यादा इसके तने का परिमाप है। इस वृक्ष की ऊंचाई करीब पैंतालीस फीट तथा इसके तने का परिमाप लगभग पचास फीट है। इसके फूल सफेद रंग के और छोटे होते हैं। फूलों का निचला भाग चटक नारंगी रंग का होता है। सूखने पर ये फूल सुनहरे हो जाते हैं। ये फूल केवल रात में खिलते हैं और सुबह होते ही अपने आप पेड़ से झड़ जाते हैं। इनकी खुशबू बहुत ही मोहक होती है। रात के समय खिलने से इनकी मोहक खुशबू दूर दूर तक फैल जाती है। फूल लगने वाले दिनों में इस पर इतने फूल लगते हैं कि जितने फूल सुबह नीचे गिरते हैं उससे भी अधिक फूल उस रात को नए खिल जाते हैं। पूजा के लिए इसके पुष्पों को कभी भी तोड़ा नहीं जाता, बल्कि टूटकर नीचे गिरे हुए फूलों को ही उठाया जाता है। पारिजात के फूलों से हर यानी भगवान शिव का श्रृंगार किया जाता है, इसलिए इसे हर श्रृंगार या harsingar भी कहा जाता है। पारिजात, कल्पवृक्ष व harsingar के अलावा इसके अन्य नाम हैं शेफाली, प्राजक्ता और शिवली। ये फूल पश्चिम बंगाल का राजकीय पुष्प है। harsingar के इन फूलों का केवल दैवीय महत्व ही नहीं बल्कि औषधीय महत्व भी बहुत अधिक है। इसके फूलों से लेकर पत्तियां, छाल एवं बीज भी बेहद उपयोगी हैं। यदि कोई व्यक्ति बहुत तनाव में रहता है तो इसकी फूलों की सुगंध एक माह तक लेते रहने से तनाव दूर हो जाता है। पाचन शक्ति बढ़ाने में भी इसके पत्ते और फूलों का इस्तेमाल किया जाता है। गठिया रोग में इसके फूलों का इस्तेमाल होता है। इसके फूलों का सेवन हृदय रोग से भी बचाता है। साथ ही हड्डियों में आने वाली परेशानी भी दूर होती है। साइटिका रोग के इलाज के लिए harsingar को सबसे अधिक उपयोगी माना जाता है। इससे अस्थमा आदि रोगों का भी उपचार किया जाता है। तो इस प्रकार से पारिजात वृक्ष का न केवल पौराणिक महत्व है बल्कि इसकी इन सभी विशेषताओं से भी ये पेड़ अपने दिव्य वृक्ष होने को सिद्ध करता है। आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा, साथ ही इस पारिजात वृक्ष और कुंतेश्वर महादेव के बारे में आपके क्या विचार हैं, कृपया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।